Hello everyone, I am Dr. Kanishka Kaushik. Welcome you all on Toppers Stop. So guys, this video is of current part और जो आपका EPFO का स्टैटिक पार्ट है, आपका जो सोशल सिक्योरिटी का कह लीजिए या फिर इंडस्ट्रियल रिलेशंस के अंदर, labour laws के अंदर जो है, ये सभी का एक मिला जुला पार्ट है। कुछ सारे स्टूडेंट्स जो हैं उनको अभी भी कन्फ्यूज़न है कि वो पूछ रहे हैं कि मैम हमें पुरानी लॉज पढ़नी है। आपको पुरानी लॉज क्यों पढ़नी है? देखिए आप बात समझिए कि कुछ जो स्पेसिफिक लॉज है जो बहुत ज़्यादा बेनिफिट ऑफ लेबर्स के लिए है वो आपको सिलेक्टेड पढ़नी है, जो मैंने इस वीडियो में मतलब कि हमारे चैनल पे कवर कर रखी है। उसके अलावा आप पुरानी ढेर सारी जो ये लॉज है इनमें मत जाइए, आप अपना टाइम वेस्ट करेंगे। उसी के साथ आप एक बिल्कुल रैशनली बात सोचिए, क्या जो ये एनफोर्समेंट ऑफिसर के पेपर है वो रेगुलर बेसिस पे होते हैं? नहीं होते ना, ये कुछ टाइम के बाद आते हैं। तो गवर्नमेंट जो है या फिर जो कंडक्टिंग बॉडी है जो एग्जाम की UPSC, तो वो पुराने लॉज को क्यों पूछे कि जब वो रेगुलर इस एग्जाम को कंडक्ट ही नहीं कर रही और अभी जो है वो 2019 और 20 दोनों में labour laws आई है। तो थोड़ा रैशनली सोचिए, चीज़ों को अच्छे तरीके से कीजिए, टाइम अभी कम है आपके पास, तो आप बेटर तरीके से कर पाएंगे। तो ये वीडियो जो है ये स्पेसिफिकली labour laws जो है हमारी building and other construction workers की जो कंडीशंस और एम्प्लॉयमेंट का रेगुलेशन होता है एक्ट 1996 का, उसके अंदर क्या अभी न्यू करंट अफेयर आया है उसके बारे में है, और हम लॉ को भी डिस्कस करेंगे। उसी के साथ गवर्नमेंट की क्या इनिशिएटिव है स्पेसिफिकली जो कंस्ट्रक्शन वर्कर्स होते हैं उनके लिए, उन्हें भी डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले जो है वो देखते हैं कि क्यों न्यूज़ के अंदर ये था। तो देखिए, ministry of labour and employment जो है उन्होंने सभी स्टेट और यूनियन टेरिटरीज जो है उनके लिए एक एडवाइजरी इशू की है, जिसमें ये कहा गया है कि जितना भी सेस फंड, मतलब कि क्या होता है कि टैक्स के ऊपर एक थोड़ा सा ज़्यादा अमाउंट जो लिया जाता है उसके लिए एक फंड क्रिएट किया जाता है। तो अब ये कहा गया है कि इस फंड के अंदर जितना भी पैसा है अब आप उसको कोविड के टाइम में कंस्ट्रक्शन वर्कर्स के वेलफेयर के लिए यूज़ कीजिए। ठीक है, सिंपल भाषा में ये बात कही गई है स्टेट गवर्नमेंट्स को और यूनियन टेरिटरीज को। ठीक है, की पॉइंट्स जो है वो यहाँ पे ये है कि ये जो एडवाइजरी आई है ये किसके अंडर आई है। जैसे कि मैंने कल ही एक क्वेश्चन आपसे पूछा था सेक्शन से रिलेटेड, तो वैसे ही क्वेश्चन यहाँ पे फॉर्म हो सकते हैं कि एडवाइजरी जो है वो सेक्शन 60 जो है building and other construction workers act 1996 का, उसके अंदर जारी की गई है। ये जो एक्ट है जो कि अभी मैंने आपको बताया 1996 के एक्ट, इसके अंदर बेसिकली जो भी कंस्ट्रक्शन वर्कर्स होते हैं उनकी एम्प्लॉयमेंट कैसे होगी, उसी के साथ अगर उनको एम्प्लॉय कर दिया गया है तो उनकी सर्विस कंडीशन जो है वो किस तरीके की रहेंगी, ये सारी चीज़ें रेगुलेट की जाती है। उसी के साथ जो भी कंस्ट्रक्शन वर्कर्स होते हैं उनकी सेफ्टी का ध्यान रखना, उनकी हेल्थ का ध्यान रखना, उनके लिए welfare measures time to time लेना, और अलग मैटर्स जो होते हैं जो कि कनेक्शन के होते हैं कंस्ट्रक्शन वर्कर्स के लिए, वो सभी इस एक्ट के अंदर जो है वो कवर किए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है कि हर जो स्टेट गवर्नमेंट होती है या फिर जो यूनियन टेरिटरी होती है वो क्या करती है कि जो सेस फंड होगा, मतलब कि जो ये मैंने आपको बताया कि फंड बनाया गया है, इससे क्या करेंगे कि जितना भी फंड होगा इसके अंदर जितना भी पैसा होगा उसको निकालेगा और कहाँ पे भेज देगा, जो भी कंस्ट्रक्शन वर्कर्स के बैंक अकाउंट होंगे उनके अंदर डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर मोड से इसको भेज देगा। तो उससे क्या होगा कि जो फंड के अंदर पैसा पड़ा था अब वो किसके हाथ में होगा, कंस्ट्रक्शन वर्कर्स के हाथ में होगा, जिसको वो यूटिलाइज कर सकते हैं, ठीक है। और यही एडवाइजरी बेसिकली जारी भी की गई है। ये जो अमाउंट होगा वो ये स्पेसिफिकली जो है वो कंस्ट्रक्शन वर्कर्स के लिए होगा, कहीं और इसको यूज़ नहीं किया जा सकता। और ये जो है सेंट्रल गवर्नमेंट ने कोई नोटिफिकेशन नहीं दी है कि आपको इतना ही अमाउंट करना है। जो स्टेट गवर्नमेंट होगी और जो यूनियन टेरिटरीज होंगी वो अपने आप डिसाइड करेंगी कि जो लिमिट सेंट्रल गवर्नमेंट ने सेट किया है उसमें से वो कितना फंड जो है वो डीबीटी के थ्रू दे सकती है कंस्ट्रक्शन वर्कर्स को, ठीक है। तो अब देखते हैं सेस फंड क्या है। तो देखिए जो हमने देखी बिल्डर और कंस्ट्रक्शन वर्कर सेस एक्ट 1996, उसमें कहा गया है कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो टाइम टू टाइम नोटिफाई करेगा और एक सेस कलेक्ट करेगा। ये जो सेस की लिमिट रखी गई है वो रखी गई है वन से टू परसेंट की जो भी कंस्ट्रक्शन का कॉस्ट लगेगा। मतलब मान लीजिए कि यहाँ पे दो करोड़ रुपए क्या लग रहे हैं, कंस्ट्रक्शन का कॉस्ट लग रहा है, ठीक है। तो इसके ऊपर जो एक से दो परसेंट होगा वो सेस लगेगा ही लगेगा। ये जस्ट मैं आपको एक एग्जाम्पल दे रही हूँ। तो एक से दो परसेंट दो भी हो सकता है, एक भी हो सकता है। अगर हम बात करते हैं कि अभी क्या time limit, sorry time limit कह रही हूँ, क्या लिमिट चल रही है जिसमें सेस कलेक्ट किया जाता है, तो वन परसेंट का जो रेट है वो अभी इस टाइम चल रहा है जो कि लेवाई किया जाता है on the cost of construction. और ये किसके थ्रू नोटिफाई किया जाता है, सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू। किसको किया जाएगा, स्टेट गवर्नमेंट को एंड यूनियन टेरिटरीज को। और कैसे किया जाएगा, अपने ऑफिशियल जो गैजेट होता है उसके अंदर नोटिफाई करके, ठीक है। अभी आपको समझ आ गया। तो ये जो सेस होगा गवर्नमेंट ने नोटिफाई कर दिया, सेंट्रल गवर्नमेंट ने, पर इसको कलेक्ट कौन करेगा, वो सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं करेगी, वो करेगी स्टेट गवर्नमेंट और यूनियन टेरिटरीज, ठीक है। अब ये जो फंड का यूटिलाइजेशन होता है वो बेसिकली क्या होता है कि कंस्ट्रक्शन वर्कर्स के वेलफेयर के लिए होता है, ठीक है। किस तरीके से होगा, यहाँ पे वेलफेयर बोर्ड्स जो हैं उनको कॉन्स्टिट्यूट किया जाता है जो स्पेसिफिकली इन चीज़ों का ध्यान रखता है। अब हम इतनी देर से कह रहे हैं कि सेस कलेक्ट करना है, फिर वेलफेयर के लिए यूज़ करना है, तो ये सेस जो है वो बेसिकली है क्या, तो हम जाते हैं अपनी इकोनॉमी के स्टैटिक पोर्शन के अंदर, जो कि आपके करंट अफेयर में भी ये वाले जो टर्म्स है वो बार बार आते हैं और स्टैटिक पोर्शन में तो दे ही रखे हैं, ठीक है। तो सेस क्या होता है बेसिकली कि एक जो है मान लीजिए कि ये एक टैक्स की लिमिट लगा दी कि इतना टैक्स जो है वो एक पर्सन को पे करना है, पर अभी क्या हुआ कि एकदम से कोई ऐसी मजबूरी आ गई, कोई ऐसा पब्लिक वेलफेयर का काम आ गया कि ये जो टैक्स था इसके ऊपर भी थोड़ा सा और टैक्स लगा दिया गया। ये जो थोड़ा सा और टैक्स किसी टैक्स के ऊपर लगाया गया उसको हम क्या कहेंगे, सेस कहेंगे, ठीक है, सिंपल भाषा में। तो सेस क्या होता है, वो बेसिकली एक फॉर्म ऑफ टैक्स होता है जो कि लेवाई होता है on the base tax liability जो होती है टैक्स पेयर की उसके ऊपर, ठीक है।
अब एक चीज़ आपको याद रखना है कि सेस जो होता है वो परमानेंट नेचर का नहीं होता। अब देखिए जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि कोविड नाइन्टीन की कंडीशन थी जिसकी वजह से कंस्ट्रक्शन वर्कर्स के लिए सेस लिया जा रहा है, तो यहाँ पे कोविड नाइन्टीन जो है वो एक कंडीशन है जिसके ऊपर लगाया जाएगा, मतलब कि कोई एक स्पेसिफिक चीज़ होती है उसी के ऊपर लगाया जाएगा, ऐसा नहीं है कि आप परमानेंटली इसको लगाए जा रहे हैं। और ये जो एक्सपेंडिचर होता है, मतलब जिसके लिए सेस लगाया जाता है, वो हमेशा पब्लिक वेलफेयर के लिए होगा। स्टेट गवर्नमेंट या फिर जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो अपने फ़ायदे के लिए उसको यूज़ नहीं कर सकते। तो जैसे ही जो है एक्सपेंडिचर हो जाएगा खर्च, मतलब कि वेलफेयर मेजर्स हो जाएंगे, उसके बाद इसको डिसकंटिन्यू कर दिया जाएगा, ठीक है। और ये जो होता है अब ये किस तरीके के टैक्स के ऊपर लग सकता है, तो आपको ये चीज़ याद रखनी है कि चाहे वो इनडायरेक्ट टैक्स हो या फिर डायरेक्ट टैक्स हो, गवर्नमेंट जिसमें कंफर्टेबल होती है और ज़्यादा वेलफेयर जिससे हो सकता है, जिसके लिए भी ये सेस लगाया जा रहा है, तो दोनों टैक्सेस के ऊपर जो है वो ये सेस लग सकता है, इनडायरेक्ट के ऊपर भी और डायरेक्ट के ऊपर भी, ठीक है। अब उसके बाद जो है ये स्पेसिफिक हम एक्ट को एक बार देख लेते हैं। मेजर पॉइंट्स मैंने आपको बताई दिए, बट कुछ एडिशनल पॉइंट्स यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहली बात तो यही कि वेलफेयर के लिए यूज़ होता है, एम हमने देख ही लिया है। उसके बाद कि कौन सी ऐसी एस्टेब्लिशमेंट है कि जिनको ये कंडीशंस फुलफिल करनी होती है। तो देखिए कोई एक ऐसी कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी जिसके अंदर जो है वो मोर देन टेन वर्कर्स काम कर रहे हैं, तो उनको इन गाइडलाइंस को फॉलो करना होगा। अगर टेन वर्कर से कम है तो उनको फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे जो एक्ट है वो एक ये भी प्रोवाइड करती है कि आपको एक स्टेट वेलफेयर बोर्ड जो है उसको एस्टेब्लिश करना है, जो कि वर्कर्स को असिस्ट कर सके, काउंसिल कर सके कि आपके राइट्स क्या हैं, उसी के साथ जो उनके आवर्स ऑफ वर्क है उनको फिक्स कर सके और ये इंश्योर कर सके कि वर्कर्स जो है उनको एक रेगुलर पेमेंट मिल रही है या नहीं मिल पा रही है टाइम पीरियड पे, ठीक है। उसी के साथ जो बोर्ड है उनकी एक ड्यूटी बनती है कि वो हर वर्कर के लिए एक आइडेंटिटी कार्ड प्रोवाइड करेगा। ये जो आइडेंटिटी कार्ड है कब प्रोवाइड किया जाएगा, जब उस वर्कर का कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी के अंदर रजिस्ट्रेशन किया जाएगा। और आइडेंटिटी कार्ड इसलिए दिया जाता है ताकि जितने भी बेनिफिट्स जो होते हैं वो कंस्ट्रक्शन वर्कर्स को दिए जाएंगे वो उनको अवेल कर सके उस आइडेंटिटी कार्ड को शो करके, ठीक है। ये जो एक्ट है ये मैंडेट करती है कि जो वन परसेंट होता है अमाउंट जो होता है वो over the rupees ten lakh rupees, मतलब कि दस लाख के ऊपर जो एक परसेंट होगा, प्राइवेट चाहे कंस्ट्रक्शन हो या फिर पब्लिक कंस्ट्रक्शन हो, वो लेबर डिपार्टमेंट के अंदर जाएगा एज एन वेलफेयर सेस, ठीक है। तो ये लिमिट आपको याद रखनी है। हालांकि सारे मैं प्रीलिम्स के पॉइंट बता रही हूँ, बट आपको याद रखने हैं। ये वही चीज़ है नाइनटीन नाइन्टी सिक्स के अंदर जो सेस कलेक्ट किया जाता है, वही एडिशनल इन्फॉर्मेशन है। बस आपको यहाँ पे एक एडिशनल पॉइंट पता होना चाहिए कि ये जो सेस का फंड है वो कभी भी डाइवर्स नहीं हो सकता, मतलब कि ये हमेशा वेलफेयर्स ऑफ पर्सन, मतलब वर्कर्स के वेलफेयर के लिए जाएगा, उसके अलावा कहीं भी यूटिलाइज नहीं किया जा सकता। ये आपको अच्छे तरीके से याद रखना है। और उसी के साथ जो ये जो पैसा होता है ये किस तरीके से, ये नहीं होता कि सिर्फ एक कंस्ट्रक्शन वर्कर, मतलब मान लो मैं हूँ, मैं मजदूरी कर रही हूँ, पर मेरे घर में कोई प्रॉब्लम हो गई तो वो सिर्फ मुझे ही मिलेगा कि नहीं आपको कोई दिक्कत हुई तो ही आपको मिलेगा।
अगर मेरे घर में भी किसी को प्रॉब्लम है मान लीजिए, या फिर हम मुझे कोई और बेनिफिट चाहिए, जैसे कि मुझे स्कॉलरशिप चाहिए अपने बच्चों के लिए, या फिर कंपनसेशन चाहिए फैमिली के लिए, मेरी फैमिली में कोई फिजिकली हैंडीकैप है, या फिर लो कॉस्ट हाउसिंग, ये सारी चीज़ें जो है वो इसके अंदर इंक्लूड की जाती है, ठीक है। अब देखते हैं कि सेंट्रल गवर्नमेंट के और क्या इनिशिएटिव्स रहे हैं वर्कर्स के लिए। तो यहाँ पे देखिए सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि एक जो ऐसा वेलफेयर मेजर होना चाहिए स्पेसिफिक कंस्ट्रक्शन वर्कर के लिए, तो इस वजह से सरकार ने मॉडल वेलफेयर स्कीम जो है वो बीओसी वर्कर्स के लिए बनाया था on the guidance of Supreme Court, ठीक है। तो इसके अंदर क्या कहा गया कि जो भी कंस्ट्रक्शन वर्कर है, चाहे वो फीमेल खुद हो या फिर वो किसी मेल पर्सन की वाइफ हो जो कि कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी के अंदर है, तो उनको सॉरी मतलब कि यहाँ पे जो है मैटरनिटी लीव तो उन्हीं को मिलेगी फीमेल्स को, बट जो और है इंसेंटिव्स जो कि आगे हम देखेंगे वो उनको मिलेंगी स्पेसिफिक कि जो मेल पर्सन की वाइफ है, ठीक है। तो यहाँ पे पेड मैटरनिटी लीव जो है वो रजिस्टर्ड कंस्ट्रक्शन वर्कर को, अब यहाँ पे ये चीज़ याद रखनी है, रजिस्टर्ड को मिलेगा, अगर नॉन रजिस्टर्ड है उसको नहीं मिलेगा, तो रजिस्टर्ड कंस्ट्रक्शन वर्कर को मिलेगा। और ये जो पेड मैटरनिटी लीव है ये डिपेंड करती है, ये 90 डेज से लेके 26 वीक्स तक हो सकती है और ये दो डिलीवरीज तक मिलेगी, तीसरी डिलीवरी से फिर ये जो मैटरनिटी लीव है ये नहीं मिलेगा, ये आपको याद रखना है। उसके बाद जो है अगर मान लीजिए कोई ऐसा मेल पर्सन है जो कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी के अंदर है और उसकी वाइफ की डिलीवरी हुई है बट वो कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी के अंदर नहीं है, तो अप टू टू डिलीवरीज जो है वो rupees six thousand rupees central government जो है वो उस कंस्ट्रक्शन वर्कर को देगी ताकि वो अपनी वाइफ का और बेबी का ध्यान रख सके। उसी के साथ जो है जो बच्चे हैं कंस्ट्रक्शन वर्कर के, उनकी एजुकेशन के लिए फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड की जाएगी। हाउसिंग जो लो कॉस्ट हाउसिंग मैंने आपको बताया कि सस्ते मकान दिलाने, उसी के साथ अवेयरनेस फैलानी उनके अंदर कि उनके राइट्स क्या हैं, स्किल डेवलपमेंट करनी ताकि वो अच्छे तरीके से अपने काम को कर सके। और उसी के साथ जो है ये देखा जाता है कि कोई जो स्टेट है उसकी फाइनेंशियल कैपेसिटी कैसी है। अगर किसी स्टेट की फाइनेंशियल कैपेसिटी अच्छी है तो इसके अंदर पेंशन का प्रोविज़न भी दे रखा है कि आप चाहे तो पेंशन भी प्रोवाइड उनको कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो है हमारा current cum static portion cover हुआ। कैसी वीडियो आपको लगी मुझे ज़रूर बताइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you so much.